एहम खबर और बड़ी खबर राइपूर से सियम बगेल के साथ आज बैठक हुई टीयस सिंग देव के और इस बैठक में सिंग देव के साथ कई मंत्री भी मौजूद रहे तो सिंग देव प्रिहसपस सिंग विवात पर इस बैठक पर चर्चा हुई और बैठक के बाद मंत्री मुहमद अखबर का बड़ा बायान की टीयस सिंग देव नाराज नहीं है पियल पुन्या ने टीय सिंग देव से बातचीप की है फोन पर पुन्या ने सिंग देव से अकेले में बात की कहीं कोई दिक्कत नहीं है शुकुमार डहरिया कह रहे हैं और कह रहे हैं कि कल तक स्थिती पूरी आपके सामने होगी इस पश्ट हो इसी परिसेती रहे कि उसे साब से अला कमान से भी बात ही होगी साथ में हम लोग है तुन से भी बात ही हुआ को सर ग्यांकरिया रहती है मामला कुछ है नहीं जिस तरह के से जो परचारित किया जा रहा है ना उस टाइब की कोई बात नहीं है उनको सुचना दी गई और वो आ गए आपस ने में जूल के बैठा कुई बात चीत हुई और अन्य मामले भी थे जिसके बारे चर्चा हुई देखो यह आपचारिक बैठक थी मंत्री मंदल की बैठक नहीं थी और पूसरे आन्य विश्व में भी बहुत सारी बात चीत हुई है लेकिन फिलाल ऐसी कोई बात नहीं है कि वो नाराजी चर्चा हो गया है और कल उसका परनाम आ जाए गा दिखे का आपको तो रायपूर से इसक्त की एहम ख़बर और बड़ी खबर है कि टीयस सिंग देव के निवास पर इसक्त बैठकों का दोर जारी है अपने सवर्कों के साथ वो बैठक कर रहे हैं टीयस सिंग देव के साथ कई विधायक भी मौजूद हैं विधायक चनी साहू विधायक शहले और वैबह शुपांडे हमारे सेवगी इस वक्त मौझूद है वहीं पर टीयस सिंग देव के आवास के बाहर किस तरीके के हलचल वैबह वहाँ पर नजर आ रही है क्योंकि कई विधायक वहाँ पर पहुचे हुए और सीम से मुलाकात के बाद जब टीयस सिंग देव वहाँ प टीयस देव अंदर है यह देखिए सरगुजा सदन है टीयस देव का बंगला है और वह अंदर मौझूद हैं विधायक जो हैं चनि साहू सैलेस पांडे और अंबिका सिंग यह तो मौझूद ही हैं कुछ और विधायकों के साथ बाचित चल रही है उनकी फोन पर यह कहा जा जब सदन से पहली बार निकले थे तो उसी बात के साथ वो कायम है कि जब तक सरकार के तरफ से इस्तिती इसपश्ट नहीं हो जाती तब तक वो विधान सभा जाने पर विचार नहीं करेंगे यानि कि परिस्तिती क्या होगी कल उसके बाद वो तैय करेंगे लेकिन मैं मौझूद्गी के बीच बाचीत कर रहे हैं हाले कि सिदे आज मेडिया से मुखातिब नहीं होंगे बाचीत नहीं करेंगे यह कहा जा रहा है और वो कल ही इस मसले पर आगे कुछ कह सकते हैं किस मसले किस तरह से वह अब इस पर आगे जाएंगे क्या रणीती होगी इसका पत की बढ़ गई है दरकुल हल चल हल चल काफी तेज यहां पर बढ़ गई और जिस तरीके से वहां पर हल चल बढ़ी है इसको देखकर कह सकते हैं कि आज कुछी देर बाद या कुछ घंटे बाद या शाम तक कोई ने कोई इस मामले में एक अबडेशन होगी एक नतीजे पर यहां पर टियस सिंग देर साहब पहुंचेंगे अब एक बार आपसे कहूंगा गुजारिश कीजे वहां पर कैमरा परसन से की वह आसपास की हलचल को दिखाएं और किस तरीके से वहां पर आवाज आहीं लोगों की बढ़ी है आवास पर वो भी जरा एक बार दिखाएं और महमान हैं जो आते हैं उनको यहां पर बैठाया जाता है तो यहां पर फिलाल अंदर बैठे हुए हैं सभी लोग कोई भी बाहर अभी निकल कर नहीं आया हैं तकरीबन एक घंटे का वक्त हो चला है और विधायक मौजूद हैं कोई विधायक अभी तक बाहर निकल कर नहीं और उनकी कोई प्रतिक्रिया भी नहीं आई है तो हम बता नहीं पाएंगे लेकिन ये तमाम उनके बंगले के अंदर जो गाडिया खड़ी है उससे आप अंदाजा लगाईए कि यहां पे कितने लोग मौजूद हैं कुछ लोग सरगुजा से भी पहुँचे हुए हैं और उनक की बैठक हुई थी उसके बाद से लगा था कि सायद कुछ इस्तिती बहतर होगी और बाबा सायद सहज होते वह नजर आएंगे लेकिन ऐसा कुछ दिखा नहीं मंत्री मंदल के साथ उनकी जो बैठक हुई है उसके बाद भी उनका मूट कुछ ठीक नहीं हुआ है और उसी झाल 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 झाल